साथ मई दो हजार बीज, बुद्ध पूर्णमा का दिन, संभावना तो इस बात की है कि जैसी पूरे विस्मे महामारी है, तो बुद्ध पूर्णमा लोकडाउन में जाएगा, यानि कि सब अपने अपने धरों में इसको याद करेंगे, इसको समझेंगे, इसको जानेंगे, बुद्ध के वारे में पढ़ेंगे और अभ्यास करेंगे, जैसा कि पराने समय में होता था, पूजा पाठ तो पराने समय में कहीं होती नहीं थी, क्योंकि पूजा पाठ तो जो बुद्ध की फिलोस्पियर पद्धती है, उसमें कहीं है नहीं, बाद में कुछ लोगों ने अपने स्वार्थ के लिए है, उसको जोड़ा इसमें अंदर प्रैक्टिस अभ्याद जरूर है धम को सीखना है, धम का व्यवार करना है ये बात इसमें तै है मगर हसी की बात ये है और गुसे की बात भी है कि धम जहां संग बनाता है, यानि कि धम के जितने लोग हैं, वो संग बनाते हैं संग का मतलब साथ रहते हैं, एक साथ होते हैं वहीं धम के जितने भी धमिक लोग हैं या धम को मानने वाले हैं या आज की बहासा में उनको बुद्धिष्ट या बुद्ध या धम को मानने वाले जितने भी लोग है वो सब संग में नहीं है अलग-अलग है ये धम का बिखराव और ये धम का जो असंग है यानि कि जिसमें संग नहीं है असंग्टत है ये धम के विरुद बात है यानि कि धम की अलग-अलग संस्ता है धमके अलग-अलग कारे करता है अलग-अलग धमके गुरूप है और बड़े सीना ठोक के और तान के कहते हैं कि हम बुद्ध को जानते हैं बुद्ध को मानते हैं हम बुद्धिष्ट हैं हम बुद्ध हैं हम सबसे बड़े बुद्ध के अनुयाई हैं हम सच्चे बुद्ध हैं यानि सच्चे और जूटे भी हैं सच्चे बुद्धिष्ट और जूटे बुद्धिष्ट भी आगे हैं तुम जूटे बुद्धिष्ट हम सच्चे बुद्धिष्ट ये भी कहानी आ गई है मतलब बuddh से आगे बuddh की philosophy चल रही है एक बड़े कमाल की बात है जराबी शरम नहीं आती इस बात के लिए कि कैसे बuddhst उ अगर एक बuddh पूर्णविवा को एक साथ नहीं मना सकते अगर भंके सारे बuddh बिहारों को एक साथ नहीं कर सकते अगर बुद्ध की सारी सिक्षाओं को एक साथ नहीं बता सकते अगर बुद्ध का एक सेंट्रलाइज सिस्टम नहीं बना सकते एक केंद्रेकरत सिस्टम नहीं बना सकते बुद्ध का एक संग नहीं बना सकते अगर बुद्ध का एक कहीं कोई एकता का यूनिफाइड का कोई सिस्टम डवलप नहीं करकर सकते तो कम सिगम बुद्ध का नाम मत लीजिए क्योंकि बुद्ध ने आपको असंग नहीं सिखाया बुद्ध ने आपको संग सिखाया बुद्ध ने आपको धम सिकाया और अगर धम आप सीख गए हैं तो धम में कैसा ही हो धम में तो करुणा है, मित्ता है, समता है, भाईचारा है, प्यार है कहते कहते आप ठकते नहीं जब आपको माईक मिल जाता है तो माईक छोड़ते नहीं करुणा, मैत्री, भायचारा, मुदिता, सब पढ़ा देते हो एक तरफ से, बुद्ध के सारे दस पारमिता, बुद्ध के आश्टांगिक मार्ग, बुद्ध का इतना, बुद्ध का उतना, कमाल का, आपका लेक्चर कमाल का भासा, मगर वहवार आपका जी रो, अलगला आपक मिले लगते हैं, अलगला आपके संग्ठल लगते हैं, अलगला आपकी सभाएं लगती हैं, आपका कोई भी भारत में, अगर किसी को, नाकुर वाले व्यक्ति को, अगर इलाबा जाना हो, एमदाबा जाना हो, या गुजरा जाना हो, या सूरज जाना हो, या कहीं दूसरे छ धमकी सालाइं हैं या जो आपके बुद्ध मंदिर या बुद्ध बिहार हैं उनका कोई सेंट्रल सिस्टम भी नहीं है यूनिफाइट सिस्टम भी नहीं है हजार आदमी अगर बुद्ध बिहार बनाते हैं तो हजार तरगी पर्ची चापते हैं और बिचारे अलग-लग पैसा एकटा करते हैं आपका पैसा एक साथ रखने का कोई सेंट्रल सिस्टम ही नहीं है अगर आपका भारत का कम से कम पूरा बुद्ध बिहार प्रवंधन कमेटी आपकी बन जाती तो जितने बुद्ध बिहारों का निर्माण होता है वो सबका पैसा लोग दान में एक साथ दे देते आपके उस उसमें कुछ लोग साहता भी करते कुछ इंजीने वगरा भी होते तो काम बन जाता अंबेटकर भवन जो दिल्ली के अंदर इस्थित है जिस पे बावा साब ने अपना खुन पसीने का पैसा दे के उसको बनाया उसको उसको उन्होंने अपना पथा लगाया उसके लोगों क बटके में रखी हुई फिरती रहती हैं ऐसे ही धूल चारती रहती हैं लोगों को पता भी नहीं है उसका चैते भूमी उसका बुद्विहार सतर साल पहले बनना था मगर आप सब चुकी खटे नहीं हैं इसलिए जिसका जो मनाया उसने अम्बेट का भवन का वैसा ही किया किसी ने अम्बेट का बन पर शादियां करा दी किसी ने वहाँ पर स्कूल बंद किया किसी ने स्कूल खोला किसी ने वहाँ पर बसें खड़ी करा दी किसी ने वहाँ पर पारकिंग बना दी किसी ने वहाँ टेंड लगवा दिये किसी ने वहाँ जो जिसका मनाया किसी पार्टी का टेंट लगवा दिया पार्टी का वहाँ ठेराव हो रहा है दुनिया भगी बात है मगर वहाँ बावा साब के सपनों का कोई काम नहीं ये इस्तिती इसलिए है क्योंकि आप जैसे बुद्धिष्ट हैं बेसका आपके पास बहुत बड़ी बड़ी डिग्रिया हो सकती है बेसका आप बहुत ज़्यादा बड़े सामाजी आदमे हो सकते है बेसका बहुत बड़े लीडर हो सकते है मगर आप वो सेंट्रल सिस्टम नहीं बना पाए आप स्टेट का सिस्टम भी नहीं बना पाए आपका बस विक्तिवाद का कोई सिस्टम हो सकता है वो भी किसी की दया के उपर किसी ने अगर कोई दया दिखा दी तो ठीक है वना छुटी, कोई कोई बात नहीं है ये सोचना 7 मई आ रही है आप लॉक्डाउन में इसको सोच ये कि बुद्ध जो पूरी दुनिया में फैल गए और बहुत इसे फैलते जा रहे हैं भारत में इतने कमजोर आपने क्यों कर रखे हैं जबकि वो कमजोर नहीं है क्या कारण है कि आप उनके बुद्ध बिहार के अंदर जिसका मैं में में मरूँ वहां मैंने का था कि यहां दिल्ली के सारे बुद्ध बिहारों का एक सेंटर सिस्टम बना लेते हैं तो दो-तीन जो बुड़े लोग थे जो किसी एक राजनिदिक पार्टी से संबन्दित थे वहां ने विरोध किया बहुत तड़ा विरोध किया मैंने उसे कहा तुमारी राजनिदिक पार्टी तुम्हें यही सिखाती है विरोध कर ना सिखाती है यह काम खराब है क्या कहने लगे हम तेरे को नेता नहीं बनने देंगे अरे मेरे को नेता मत बनाओ तुम खुद नेता बन जाओ और करो तो सही मेरे को मत बनाओ, काम तो करो काम करने में क्या दिक्कत है तुम नेता बनो, मैं तुम्हारे पीछे खड़ाओं तुम्हारे साथ सही करूँगा, काम करूँगा, करो तो सही लगर तुम मैं नेता बनूना तुम करो न ये कुछ समझ में आई तुम्हें बात के धम का साहिता कर रहे है या धम का विरोध कर रहे हो अम्बेट करवाद का साहिता कर रहे हो या अम्बेट करवाद का विरोध कर रहे हो हमारा बुद्ध ब्यार के अंदर हमने कहा कि यहां 200-300 आदमियों की धम देशना हो सकती है अच्छे लोगों ने कहा बहुत अच्छी बात है और जो बहुत ज्यादा कुंद मायन के लोग थो ने कहा जी यहां तो इतनी जगए नहीं है यहां कैसे अरिज्मेंट होगा अच्छे लोगों ने कहा है यहां टेंट लगा देंगे टेंट में कोई दिक्कत नहीं है खराब लोगों ने कहा जी नहीं यह तो नेता बन जाएगा अरे तुम नेता बन जाओ, तुम लगाओ यहाँ, कुछ करो तो सही, तुम करोगे नहीं, किसी को करने दोगे नहीं, धम कैसे बढ़ेगा, तुम कैसे धम के आदमी हो, कैसे अंबिर करवादी आदमी हो, इस सोच से निकलना पड़ेगा, इस सोच से बहुत लोग मर चुके हैं अमरीका के बरावर पहुंसकता है और थोड़ा दम लगा दे तो अमरीका से आगे भी पहुंसकता है पानी हमारे पास है, खेत हमारे पास है, खलियान हमारे पास है, खनिज हमारे पास है, पड़े लेके लोग हमारे पास है, टैक्टिक हमारे पास है, करने की कुछ इक्षा हमारे पास है, हो सकता है आप एक बार यूनिफैट सिस्टम तो बनाईए सारे बुद्विहारों को जोड़िए सारे एक सेंटर सिस्टम बनाईए जिसमें भारत के सारे बुद्धिष्ट लोगों का रईष्टिसन हो के हमारे इतने बुद्धिष्ट इस जिले में हैं इतने लोग इस जिले में हैं, बनाए तो सही, तभी तो आप दुनिया से मदद ले सकेंगे, तभी तो दुनिया आपको मदद देगी, तभी तो दुनिया आपको मानेगी कि ये बुद्ध की भूमी है, तभी तो आपको गर्ब होगा कि आप बुद्धिष्ट हैं, तभी तो बावा साब मुस्क्राएंगे कि आज मेरे अनुयाई उन्हें मुझसे बड़ा काम किया है। हर बाप को खुसी होती है जब ये पता चलता है कि उसके बेटे ने उससे बड़ा काम किया है। आप उस खुशी को बावा साब को दीजे न, बावा साब से बड़ा काम कीजिए, बावा साब जहां दे गए हैं, वहां से आगे गाड़ी में धक्का मारिए और चलिए, वक्ती बाद को और वंस बाद को छोड़ दीजिए, और छोटी जो सोचे उसको छोड़ दीजिए, वरन आपका सत्यानास और सर्वनास तो हुई गया है अब आपके गले में हंडी और पीछे ज़ाड़ू आने का इंतिजार है धन्यवाद